What is Project K?
Project K में प्रभास के फर्स्ट लुक को भले ही सोशल मीडिया पर मिक्स रिस्पॉन्स मिले हों, लेकिन शायद टीजर सबका मन बदलने वाला है। जी हाँ, Project K का फर्स्ट glimpse आ गया है और रात को 12 बजे के बाद आया है। मैं बस सोने जा रहा था तभी इसका फर्स्ट glimpse देखा और उसके बाद मैं सो ही कहाँ पाया, क्योंकि आप जो दो चार मेरा वीडियो देखने वाले हैं आपके लिए भी तो वीडियो लाना था ना। इतना मैंने कर दिया है, आप बस बदले में इसे एंड तक देख लेना। तो फर्स्ट glimpse के साथ ही फिल्म का टाइटल भी रिवील हो चुका है और जैसा बहुत लोग सोशल मीडिया पर पहले ही गेस कर चुके थे कि ये फिल्म Kalki पर होने वाली है, तो अंदाज़ा बिल्कुल आपका सही निकला। And Project K is Kalki 2898 AD। कैसा है फिल्म का फर्स्ट glimpse जानेंगे इस वीडियो में। हेलो नमस्कार आदाब, मैं हूं ईशु समर और मैं जो कहूँगा सच कहूँगा। Kalki, जैसा कि हम सब जानते हैं कि Kalki भगवान विष्णु के दसवें और आखिरी अवतार होने वाले हैं, जो इस दुनिया से बुराई का अंत करने आएंगे, यानी काली को ख़त्म करने आएंगे, काली युग को ख़त्म करने आएंगे, कलयुग को ख़त्म करने आएंगे। उसी पर इस मूवी का कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर साइंस फिक्शन और मैथोलॉजी को एक साथ मिलाया है, उससे ये रिजल्ट बन के आया है जिसका नाम है Kalki 2898 AD। First glimpse की शुरुआत होती है एक बूढ़े मरे हुए आदमी से, जिसके बाद कुछ बच्चों को दिखाया जाता है और ये सभी लोग किसी की कैद में हैं। इन लोगों पर अत्याचार किया जा रहा है, इनको पानी तक के लिए तरसना पड़ रहा है। इससे अगले सीन में ही हमको दीपिका पादुकोण देखने को मिलती है, जो शायद किसी वॉरियर ग्रुप का हिस्सा है। यही हमें बताया जाता है कि जब भी दुनिया पर अंधकार छाता है तो एक शक्ति जाग जाती है। इसके साथ ही सदी के महानायक अमिताभ बच्चन अपनी आंखें खोलते हैं, जिनको देखकर लगता है कि ये किसी लंबी नींद से जागे हैं। और इसके साथ ही प्रभास की एंट्री होती है और हमें इस बार फ्यूचरिस्टिक वर्ल्ड में शुरू होने वाली वॉर के बारे में दिखाया जाता है। यही हमें पता चलता है कि Project K आखिर है क्या। एंड दैट्स इट, Kalki. इस टीजर पर बोलने के लिए तो मेरे पास बहुत कुछ है। जहां मुझे ये फर्स्ट glimpse पसंद आया, वहीं मुझे काफ़ी हॉलीवुड फिल्मों से हाईली इंस्पायर्ड लगा। उन बातों पर भी आएंगे, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं कि इस glimpse से हमें क्या-क्या समझ आता है। कलयुग का अंत अच्छी और बुरी ताकतों के बीच एक एपिक बैटल से शुरू होगा। इस फिल्म की कहानी साल 2898 ई यानी फ्यूचर की होने वाली है। जब संसार में अंधेरा छा जाता है तो एक शक्ति उभरती है। प्रभास को इसी शक्तियों वाले एक सुपर हीरो के रूप में पेश किया गया है, जो उनके फर्स्ट लुक से तो काफ़ी बेहतर लग रहा है। डायरेक्टर नाग अश्विन के विजन को फुल मार्क्स हैं, क्योंकि उन्होंने जो अभी फर्स्ट glimpse दिखाया है वो किसी हॉलीवुड फिल्म टीजर से बिल्कुल कम नहीं लगता। लेकिन यहीं वो मेरी लाइन आती है कि हाईली इंस्पायर्ड भी लगता है। हालांकि इसमें कोई बुराई नहीं है, हर सोच कहीं ना कहीं से ली जाती है। मुझे जो सिमिलरिटीज़ लगी उसमें मुझे स्टार वॉर्स की याद आई, साथ ही अपने टोनी स्टार्क भाई यानी आयरन मैन और बैटल सीन्स एंड गेम की झलक दे गया। हो सकता है हम इतनी साइंस फिक्शन मूवीज़ देखते हैं तो शायद इसलिए ये सब मेरे जहन में है, या फिर इतना मुझे सब कुछ सिमिलर लगा। बट तारीफ करनी होगी फिल्म की टेक्निकल टीम की, क्योंकि आजकल वीएफएक्स पर बहुत बातें होती हैं और फर्स्ट glimpse में वीएफएक्स ने बिल्कुल भी निराश नहीं किया है।
इसके साथ ही म्यूजिक डायरेक्टर संतोष नारायणन ने भी इसको मैग्नम ओपस बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। glimpse में हमको प्रभास, दीपिका और अमिताभ बच्चन तो देखने को मिलते हैं, लेकिन कमल हसन इस glimpse से गायब दिखते हैं। ओवरऑल टीजर की बात करें तो ओवरऑल टीजर ने फिल्म के लिए बहुत सारी उम्मीदें जगा दी हैं एंड आई होप ये उन उम्मीदों पर खरा भी उतरेगी। अभी तक तो देखकर यही लग रहा है। फिल्म रिलीज होगी 2024 में, यानी फिल्म पर काम करने के लिए भी अच्छा खासा वक्त बचा है, तो जो कुछ भी कमी पेशी रह गई हो उसको टाइम रहते पूरा कर लिया जाएगा। तो आपको ये फर्स्ट glimpse कैसा लगा जल्दी से comment सेक्शन में लिख दो। ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दो, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। मिलता हूँ आपसे किसी नए वीडियो में, तब तक जो कहिए सच कहिए, खुश रहिए and keep watching the Dollywood Reporter.